इस सरकार के प्रियासों से पिछले पांच बरसों में इस दसक को भारत का दसक और इस सदी को भारत की सदी बनाने की मजबूत निव रखी जा चुकी है चाहे पूज बापू का ग्राम स्वराज का सपना हो बावा साहब आमबेटकर की सामाजिक न्याय की नीती हो नेहरू जी का आधनिक भारत बनाने का स्वपन हो सरदार पटेल का एक भारत स्रेष्ट भारत का संकल्प हो दीन दयाल उपाध्याय का अंतियोदे का लक्ष हो या लोहिया जी का समता समाज का दर्सन हो हम भारत के लोग मिलकर इन सपनों को पूरा करें माननी सदस्गर भारत का संविधान इन सपनों को पूरा करने में हम सभी का मार्क दसक है कुछ सब्ता पहले ही 26 नवंबर को संविधान के 70 वर्स पूरे हुए उस दिन देश के 12 करोण नागरिकों ने सार्व जनिक रूप से संविधान की उद्देशिका को पढ़कर संविधान के प्रति अपनी प्रतिवधता का संकल्प लिया हमारा संविधान देश के प्रतेक नागरिक के अधिकारों की रक्षा के साथ ही देश के नागरिकों को उनके कर्टब्यों का बोध भी कराता है हमारा संभिधान लोक तान्तरिप्रक्याओंसे हुए निरड़ेओं को देश-बासियों द्वारा स्युकार किये जाने की अपेक्छा भी रखता है इसके साथ ही हमारा संविधान इस संसत से तथा इस सदन में उपस्तित प्रतेक सदस्त से राश्रहित को सरवोपर रखते हुए देशबाशियों की आशाओं, आकांचाओं की पूर्ती करने और उनके लिए आवश्यक कानून बनाने की अपिक्षा भी रखता है मानिनी सदस्तिकान, मुझे प्रशनता है कि पिछले साथ महिनों में संसत ने काम करने के नए कीर्थी मानिस थापित किया है इस लोकसभा के पहले सत्र में सदन द्वारा कार निस्पादन पिछले साथ दसकों में एक नया रिकार्ड रहा है मेरी सरकार की द्रड एक्षा सक्ती के कारण, मुस्लिब महिलाओं को नयाय और अधिकार देने वाला तीन कलाग विरोधी कानून देश बासियों को नय अधिकार देने वाला उपभोगता संरक्षन कानून गरीबों की बचत रक्षा करने वाला अनियमित जमा योजना प्रतिबंद कानून गरीबों को चिटफंड स्क्रीमों के धोखे से बचाने वाला चिटफंड संसोधन कानून बच्चों के खिलाब यवन अपराधों की सजा सक्त करने वाला कानून सड़क हादसों में कमी लाने के लिए मोटर वहन संसोधन कानून और ट्रांसजेंडर विक्तियों के अधिकारों को संद्रक्षन देने वाला कानून जैसे अनेक अइतिहासिक कानून बनाए गए है संबिधान द्वारा अपेक्षित इस दायत्यों को निवाने के लिए मैं संसत के हर एक सदस्त का अभिनंदन करता हूँ मानेनी सदस्त कर हमारी लोग तंत्रिक बिवस्थाओं पर देश की जनता द्वारा प्रकट किया जने वाला बेस्वास हमारे लोग तंत्र की निव को मजबूत करता है सुप्रीम कोड द्वारा राम जन्म भूमी पर फैसले के बाद देशवासियों द्वारा जिस तरह परिफक्वता से विवार किया गया वे भी प्रसंसनी है मेरी सरकार का इसपस्ट मत है कि पारस पर एक चर्चा परिचर्चा तथा वाद विवाद लोकतंत्र को और ससक्त बनाते हैं वहीं विरोत के नाम पर किसी भी तरह की हिंचा समाज और देश को कमजोर करती है मानने सदसकर लोकतंत्र में सबसे पवित्र होता है लोगों से मिला जना देश देश की जनता ने मेरी सरकार को ये जना देश नए भारत के निर्मान के लिए दिया है एक ऐसा नया भारत जिसमें हमारी पुरातन संस्कृति का गौरव हो और जो 21 सदी के विश्चु को अपने ज्ञान की सक्ती से सम्रद्द करे एक ऐसा नया भारत जिसमें पुरानी समस्याओं के समाधान के साथ ही विकास के नए अध्याय लिखे जाएं एक ऐसा नया भारत जिसमें गरीवों, दलितों, महिलाओं, युवाओं, आदिवाशियों और अल्प संख्यकों को परियाप्त सुविधा मिले और आगे बढ़ने के नए अवसर भी एक ऐसा नया भारत जिसका हर छेतर विकास करे, कोई छेतर पिशड़ा न रह जाए, जहां आधुनिक टेक्नलोजी का लाब समाज के आखरी छोड तक पहुँचे तथा एक ऐसा नया भारत जो चोथी और द्योगी करांती में अग्रणी भूमका निभाए और विश्व मंच में नई उचाईयों पर पहुँचे माननी सदस्गण ऐसे नय भारत के लिए तथा लोगों की अपेक्छाओं की पूर्ती के लिए मेरी सरकार हर छेत्र में परिवर्तल लाने के लिए सराहनी इंगती और निर्ने छमता दिखाते हुए काम कर रही है सरकार द्वारा पिछले पांच बरसों में जमीनी इस्तर पर किये गए सुधारों का ही परिणाम है कि अनेक छेत्रों में भारत की अंतर रास्ट्री रैंकिंग में अभूत पूर्व सुधार आया है वर्ड बैंक की इज आफ डूइंग बिजनिस की रैंकिंग में भारत 89 इस्तान ऊपर चड़ते हुए आज 63 इस्तान पर है Resolving Insolvency की रैंकिंग में भारत 108 इस्तान से 52 इस्तान पर और Global Innovation Ranking में देश में 74 में से 52 इस्तान पर पहुँच गया है Logistics Performance Index में भारत ने अपनी अंतरराश्ट्री रैंकिंग में 10 अंकों का सुधार किया है World Economic Forum की Travel and Tourism Competitiveness रैंकिंग में भारत 52 इस्तान से 34 इस्तान पर पहुँच गया है अलग अलग छेत्रों में ये सुधार अंतरराश्ट्री जगत को भी एक आवाहन है कि भारत ने पिछले 5-6 बरसों में किस तरह अपनी पुनियाद मजबूत की है और भारत के लोग कैसे नए भारत के नर्मान के लिए उत्साहित है माननी सदस्कार मेरी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर चलते हुए पूरी निस्था और इमानदारी से काम कर रही है 8 करोड गरीबों को मुफ्त गैस कनेक्शन, 2 करोड गरीबों को घर लगबक 38 करोड गरीबों के बैंक आते, 50 करोड लोगों को 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा 24 करोड लोगों को बीमा सुरक्षा कबच, 2 करोड से ज़्यादा लोगों को मुफ्त बिजली कनेक्शन, पूरी पारदस्ता के साथ और बिना भेदभाव के दिया गया है मेरी सरकार की योजनाओं ने हर धर्म, हर छेत्र के गरीबों के हित्मे, समानता के साथ सहायता वा सुविधाय पहुचाई है और इसलिए देश के लोगों का विश्वास भी अर्जित किया है माननी सदस्गम, बंगाल की धर्ती के महान सपूत और जवाहलाल नहरू जी के नितरत वाली सरकार में उद्योग मंत्री रहे डक्टर श्यामा प्रशाद मुकरजी ने लोगसभा में कहा था कि एक लोग तांत्रिक संगही राज में एक एकाई के नागरिकों के मौलिक अधिकार किसी अन्यकाई के नागरिकों से अलग नहीं हो सकते क्या जम्मू कस्मीर के लोग उन मूलभूत अधिकारों के हगदार नहीं हैं जो हमने सेश भारत के लोगों को दिये है आज साथ दसक बात पूरे देश में इस बात की खुसी है कि डाक्टर श्यामा पुशान मुकरजी समेट करोड़ों सुतंतता सेनानियों का सपना साकार हुआ है और जम्मों कस्मीर एवं लड़ाक के लोगों को वहां के दलितों और महिलाओं को भी वही अधिकार मिले हैं जो बाकी देश बासियों को प्राप्त है तंसत के दोनों सदनों द्वारा दो तिहाई बहुमत से सम्विधान के अनुच्छेत 370 और अनुच्छेत 35 एक को हटाया जाना ना सिर्फ अितिहासिक है बलकि इसे जम्मू कस्मीर और लग्दाग के समान विकाज का भी मार्ग प्रस्थ हुआ है मैं इस सदन के माज़्यम से जम्मू कस्मीर और लग्दाग के लोगों को विकास की मुक धारा से जुडने के लिए बहुत बहुत बदाई देता ह। माननी सदस्टकर जम्मू कस्मीर और लद्दाख का तेज विकास वहां की संस्क्रति और परंपराओं की रक्षा पारदर्शी वा इमानदार प्रशाशन और लोगतंत्र का सफसक्ति करन मेरी सरकार की परत्मिक्ताओं में है राश्पती शाषन के दोरान और केंदर सासित प्रदेश बनने के बाद जम्मू कस्मीर और लद्दाक में विकास की सभी परियोजनों में तेजी आई है बर्स 2018 के अंत में जम्मू कस्मीर की 4400 से अधिक पंचायतों में सांती पूर्वक चुनाव संपन हुए थे स्वतंद्रता के बाद पहली बार वहां 300 से अधिक ब्लॉग डिवलप्मेंट काउंसिल के चुनाव भी कराए गए है अब वहां के लोगों को स्वक्ष भारत अवियान उज्वला योजना आईस्मान भारत योजना उजाला योजना डी बी टी तता ख़द सबसिडी का पारदर्सी तरीके से पूरा लाब मिल रहा है परदान मंत्री आवास योजना के तहट जहां मार्श 2018 तक जम्मू कस्मीर में लगबग 3500 घर बनाए गए थे वहीं दो साल से भी कम समय में 24,000 से ज़्यादा घरों का निर्मार तूरा किया गया है इसके अलावा जम्मू कस्मीर और अलदाक में कनेक्टिविटी, सिचाई, अस्पताल, परियतन से जुड़ी योजनाओं एवं IIT, IIM, AIMS जैसे उच्छी सिक्चा के संस्तानों की इस्ताप्णा का काम भी तेजी से चल रहा है जम्मू कस्मीर में सेव की सीधी खरीद के लिए नैफिट को जिम्मेदारी दी गई है इससे कस्मीर घाटी के सेव उत्पादकों को विशेश तोर पर लाब मिला है माननी सदसकन मेरी सरकार की जन कल्यांड कारी योजनाओं की सफलता ने तता सरकार द्वारा लिए गए इतिहासिक फैसलों ने देश-बासियों की अपेक्छाएं भी बढ़ाई हैं और सरकार का दाईत भी है देश-बासियों की बरसों से यह अपेक्छा थी कि वो सुगमता के साथ करतार पुरसाहिप के दर्सन कर पाएं मेरी सरकार ने रिकार्ड समय में करतार पुरसाहिप कोरिडूर का निर्मान करके गुरु नानक दिवजी के गुरु नानक देव जी के 550 में प्रकासपर्व के अवसर पर इसे रास्ट को समर्पित किया गुरु नानक देव जी के 550 में प्रकासपर्व को देश और दुनिया में पूरे मान सम्मान के साथ मनाने का अवसर मिलना मेरी सरकार के लिए सोभागी की बात है मेरी सरकार द्वारा स्री गुरु तेग बहदुर जी का चार सो हाँ प्रकास परव भी पूरी भब्रता और दिब्रता के साथ मनाया जाए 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 देश की माननी सदसगन देश की राजधानी दिल्ली में रहने वाले 40 लाग से जादा लोग बरसों से इस अपेक्षा में जी रहे थे कि एक दिन उने अपने घर का मालकाना हक और गर्मा फूर्ण जीवन जीने का अधिकार मिलेगा दिल्ली की 1700 से अधिक कालोनियों में रहने वाले लोगों की इस अपेक्षा को भी सरकार ने पूरा किया देश के किसानों, खेतियर मजदूरों, असंगठित छेत्र के मजदूरों तथा छोटे ब्यापारियों की अपेक्षा थी कि ब्रद्धावस्था में उनकी साहता के लिए पेंशन योजना सुरू हो मेरी सरकार ने ना सिर्फ उनकी इक्षा को पूरा किया, बलकि अब तक इन पेंशन योजनाओं से करीब साथ लाग लावार्थी जुड़ चुके हैं पूज बापु ने स्वक्षिता को ईश्वर की उपासना से बढ़ कर बता रहे था पिछले 2 अक्टूबर को गांदी जी की 150 जहनती पर देश के ग्रामीर अलाकों ने खुद को खुले में सोच से मुक्त घूसित करके राश्वर्पिता के प्रती सच्ची सुद्धा व्यक्त की है अब हम सभी का दाइत्व है कि इस दसक में अपने सहरों और गाओं को और अधिक स्वक्ष और सुन्दर बनाएं मानेनी सदस करों आज भी देश के ग्रामीर छेत्रों में लगबग 15 करोड घर ऐसे हैं जहां पाइप से पानी की सप्लाई नहीं होती है घर में पानी के ना होने से हमारी बहनों बेटियों का जीवन सबसे ज़्यादा मुस्किल हो जाता है साथ ही दूसित पानी से पूरे परिवार का स्वास्त खराब होता है देश के गाओं में हर घर तक परियाद मात्रा में शुद्ध पे जल पहुंचे इसके लिए मेरी सरकार ने जल जीवन मिसंद शुरू किया है केंदर सरकार सभी राज्य सरकारें इस्थानी निकाय और स्वहम से भी संसाय मिलकर इस अभिहान को जन अंदोलन में बदल रही है इस योजना पर आने वाले समय में तीन लाग साथ हजार करोड रुपए खर्च किये जाएंगे मेरी सरकार ने देश के सबसे संकट ग्रस ऐसे साथ राज्यों में जहां भूजल का इस्तर तेजी से घट रहा है मेरी सरकार का सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास का मंत्र देश के प्रतेक नागरिक के साथ ही देश के अलग-अलग भूभाग और राज्यों से भी जुड़ा हुआ है मेरी सरकार मानती है कि जैसे समाज के आकरी छोर पर खड़े गर्टी के विकास को प्रात्मिक्ता मिलनी चाहिए वैसे ही विकास में पीछे रह गए छेत्रों के विकास को भी प्रात्मिक्ता दी जाए देश के 112 जिलों को एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट आकांची जिले का दर्जा देकर इनमें गरीबों के विकास से जुड़ी एक एक योजना पर सरकार बिशेश ध्यान दे रही है राज्य सरकारों द्वारा भी इन जिलों में युवा और अनुभवी अफसरों का ताल मेल बिठा कर सही नुक्तियां की गई है इसका परिणाम है कि इन जिलों में विकास के अनेक मापदंडों में प्रभावी सुधार हुआ और कई जिले अब अपने राज्य के आवसत के बराबर आ चुके हैं मैं प्रतेक आकांची जिले की टीम को इस सदन के माध्यम से बढ़ाई एवं शुब कामनाय देता हूँ माननी सदस्गर दिली से नार्थ इस्ट की भगोलिक दूरी से अधिक वहां के लोगों को दिलों की दूरियां खटकती थी मेरी सरकार ने पिछले पांच बरसों में अथक परिस्ट्रम करके इस स्थिती को बदला है नार्थ इस्ट में कनेक्टिविटी बढ़ाने, इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने और लोगों का जीवन आशान बनाने के लिए अभूत पूर्व गती से कारे किया जा रहा है सरकार के प्रियासों की बज़े से बर्स 2022 तक सिक्किम, मिजोरम, मनीपूर और नगालेंड की राजधानिया रेल नेटवर्क से जोड़ जाएंगे अगरतला, अखोरा, रेल लिंक पर भी काम तेजी से चलना है बर्स 2022 में ही अरणांचल प्रदेश के हल लोंगी में बन रहे, नए एरपोर्ट का काम भी पूरा हो जाएगा इसके अलावा गुहाटी में एम्स, नुमालीगर में बायो रिफाइनरी, मनीपूर में इस्पोर्ट्स यूनिवरस्टी का भी निर्मार तेज गती से हो रहा है हाल ही में सरकार द्वारा नार्थ इस्ट गैस गिर्ट प्रोजेक्ट के लिए लगभग 9000 करोड रुपए सुखत किये हैं ये प्रोजेक्ट नार्थ इस्ट के सभी आठ राजियों में गैस बेस्ट एकॉनमी का आधार बनेगा पांच दसकों से चली आ रही बोडो समस्या को समाप्त करने के लिए केंद्र और असम सरकार ने हाल ही में बोडो संगठनों के साथ आथिहासिक समझोता किया है इस समझोते से ऐसी जटिल समस्या जिसमें चार अजार से ज़्यादा लोगों की मृत्यू हुई उसका समाधान निकला है समझोते के बाद बोडो समधाय के विकास के लिए सरकार द्वारा एक हजार पांच सो करोर रुपए खर्च किये जाएंगे त्रिपुरा, मिजोरम, केंदर सरकार और बुरू जनजाती के बीच हुए ऐसे ही एक और अतिहासिक समझोते से ना सिर्फ दसको पुरानी समस्या हल हुई है बलकि इससे बुरू जनजाती के हजारों लोगों के लिए सुरक्षित जीवन भी सुनिश्चित हुआ है माननी सदस्गं देश के आदिवाशी भाई बेहनों को विकास की मुकधारा में लाने के लिए मेरी सरकार संकल्प बद्द है पहली बार किसी सरकार द्वारा बन उत्पादों पर MSP का लाब दिया गया है मेरी सरकार का विशेष बल आदिवाशियों के स्वास्त सिक्षा और कौशल विकास पर है सरकार द्वारा कुछ सब्ता पहले ही देश में 400 से ज़्यादा एक लब माडर रेजिदेंशिल स्कूल खुलने का अभियान सुरू किया गया है हाल ही में अनसूचित जाती और अनसूचित जन जाती को लोक सभा और विधान सभा में मिलने वाला आरक्षण भी अगले दस बरसों के लिए बढ़ाया जा चुका है माननी सदस्गा मेरी सरकार अलप संख्यक वर्ग की सामाजिक आर्थिक और सैक्षिक प्रगती के लिए भी निरंतर प्रियासरत है हुनर हाट के जरिये अलप संख्यक वर्ग के दो लाग पैंसट हजार हुनर मंद कारीगरों को रोजगार के अवसर उपलब्द कराए गए मुस्लिम छात्र छात्राओं की सिक्षा निर्वाद जारी रहे इसके लिए बड़ी तादात में स्कॉलर्शिप दी गई है मेरी सरकार के विशेश आगरे पर सौधी अरब ने हज कोटा में अभूत पूर ब्रद्धी की थी जिस बज़े से इस बार रिकार्ड दो लाग भारती मुसलिमों ने हज में इबादत की भारत पहला ऐसा देश है जिसमें हज की पूरी परक्रिया डिजिटल और आनलाइन की जा चुकी है सरकार देश भर में वक्व संपतियों का सत्प्रिस्ट डिज्टाइजेशन भी करा रही है जिससे इन संपतियों का उप्योग मुस्लिम संद्वाय के भले के लिए किया जा सके माननी सदस्गन मेरी सरकार द्वारा दिब्यांग जनों की आशाओं और पेक्छाओं के प्रती पूरी संबेधन सीलता के साथ काम किया जा रहा है आरक्षण में ब्रद्धी, कानूनी अधिकार में ब्रद्धी के साथ ही सरकार ने 1000 से ज़्यादा सरकारी भवनों और 700 से ज़्यादा रेलवेज सेशनों को सुगम्म बनाया है बीते पांच बर्सों में हजारों केम्प लगा कर दिब्याग जनों को लगबग 900 करोड रुपए के उपकरण उपलब्द कराए गया सरकार द्वारा दिब्याग जनों का नेशनल डेटा बेस भी बनाया जा रहा है और 25 लाग से ज़्यादा दिब्याग जनों को तो रामनात कोविंद को सुन रहे थे आप कल आम बजट पेश होना है ऐसे में आज सर्वे करते हुए नजर आए रामनात कोविंद जनोंने अपनी कई उपलब्द्या गिनाई है कई एहम छेत्रों में भारत की रांकिंग सुधरी है ऐसा रास्टपती ने का आ है वहीं कश्मीर में दो साल में 24,000 घर बनाए गए है तो कई एहम बाते सामने आई है जहां सरकार ने अपना ब्योरा दिया है बचट को लेकर